हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप लोग। आज आप लोग के सामने एक न्यू वीडियो लेके आया हूँ और वो है आज का टॉपिक है Python, जो कि बहुत ही एक इम्पॉर्टेंट और एक प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है जो आप लोग के साथ ये स्टार्ट कर रहा हूँ। और अभी चलते हैं कि Python के बारे में जानते हैं, जो कि इंट्रोडक्शन है Python की। तो ये Python जो है आपका, Python एक प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है जो इसका बेसिक यहाँ पर ट्यूटोरियल मैं आपको बताऊंगा, साथ में आपको प्रैक्टिकली भी दिखाऊंगा कि कैसे रन किया जाता है। तो Python है क्या, Python एक बेसिक ये कॉन्सेप्ट है, बेसिक कॉन्सेप्ट इसमें मैंने बताया है, जो कि आपका python tutorial जो प्रोफेशनल और बिगनर दोनों के लिए ये है। और यहाँ पर जो आप देख पा रहे हैं कि ये जनरल और एक high level object oriented language है Python. दूसरा तीसरा जो पॉइंट है ये आपका ये एक स्क्रिप्टिंग लैंग्वेज भी है Python आपका, जो कि गुइडो वैन रोसम रोसम के द्वारा इनका ये किया गया था, इन्वेंट किया गया था। जो इसका फाउंडर का क्या नाम है Python का, गुइडो वैन रोसम। तो ये Python की मतलब जिसे बोलते हैं कि इन्वेंटर भी बोल सकते हैं। तो Python जो ट्यूटोरियल है ये क्या-क्या टॉपिक को कवर कर सकता है और क्या इसमें क्या-क्या चीज़ें आती हैं जो कि इंस्टॉल करनी पड़ती है, वो है आपकी यहाँ पर आती है स्ट्रिंग आती है, आपका लिस्ट आती है, टपल्स होती है, डिक्शनरी होती है, मॉड्यूल्स होती है, एक्सेप्शन होती है, डेट होती है, फाइल्स होती है, टाइम्स होती है, इनपुट आउटपुट प्रोग्राम्स होती है। Python में ये सारे क्वेश्चंस आपके इंटरव्यूज में भी आते हैं जो बड़े लोग के लिए या फिर आपके python programming के लिए भी है। तो ये चीज, ये सारे चीज़ें ये आपकी इंट्रोडक्शन है जो कि Python का है। अब नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं कि Python है क्या। Python एक आपके आपका एक dynamic high level interpreted programming language है जो कि आपका ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग को सपोर्ट करता है और एक डेवलपमेंट एप्लीकेशन को भी ये सपोर्ट करता है। कोई भी आप एप्लीकेशन को डेवलप करना चाहे इस चीज़ को आप डेवलप कर सकते हैं Python के थ्रू। Python बहुत ही ईजी और इसे जल्दी से ईजी हम लोग इस चीज़ को सीख सकते हैं। यहाँ पर बहुत ही हाई लेवल डेटा स्ट्रक्चर भी यूज़ हो सकता है। जब ये आपके ऊपर है कि आप इससे कितना अच्छा से आप लर्न किए हैं। इसके बाद आगे बढ़ते हैं कि Python एक इजी तो है ही, साथ में एक वर्सेटाइल स्क्रिप्टिंग लैंग्वेज भी है, जहां पर ये आप वेब डेवलपमेंट या फिर एप्लीकेशन डेवलपमेंट में आप यूज़ कर सकते हैं। Python का जो सिंटैक्स है वो डायनामिक टाइपिंग और इंटरप्रेटेड, जो इसका जो नेचर है वो इंटरप्रेटेड नेचर है इसका। और साथ में इसका आप देख सकते हैं इसका जो आइडियल लैंग्वेज है ये रैपिड एप्लीकेशन को डेवलप कर सकती है। साथ में इसमें आप मल्टीपल प्रोग्रामिंग आप कर सकते हैं, पैटर्न को आप यूज़ कर सकते हैं। और ये ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड है, इम्परेटिव है, फंक्शनल है, प्रोसीड्यूरल ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग आपका स्टाइल्स है, इसमें जो यूज़ हो सकती है। साथ में आपका जो Python है, ये आपका कोई भी पर्टिकुलर जितने भी प्रोग्रामिंग एरियाज है, जैसे कि आपका मल्टीपल प्रोग्रामिंग लैंग्वेज हो गया, इस चीज़ को ये यूज़ कर, आप यूज़ कर सकते हैं। जैसे कि आपका एंटरप्राइज हो गया, थ्री डी कैड हो गया, इस टाइप की चीज़ें, या फिर वेब हो गई, ये सारे आपका यहाँ पर Python में यूज़ होते हैं। अब आगे इसके आगे है आपका कि इसका डेटा टाइप को डिक्लेयर करने के लिए हम लोग डायनेमिकली हम लोग प्रोग्रामिंग में हम लोग डायनामिकली भी हम लोग यूज़ कर सकते हैं, जो कि इंटीजर को जहाँ पर हम लोग अगर ए इक्वल टू टेन जो यहाँ पर आप देख पा रहे हैं, हम लोग असाइन कर सकते हैं इंटीजर की वैल्यू को, जो कि एक इंटीजर वेरिएबल में। तो ये सारी चीज़ें Python में पॉसिबल है। साथ में Python को जो हम लोग डेवलप करते हैं या फिर साथ में हम लोग जो डिबग करते हैं, ये सारे डिबगिंग आपका जितने भी हैं, ये जितने भी कंपाइलेशन वगैरह होते हैं, ये सारी चीज़ें आपका इंक्लूड करती है Python में, जो कि आपका आप इसको एडिट भी कर सकते हैं या फिर टेस्ट या फिर डिबगिंग भी कर सकते हैं, जो कि बहुत ही फास्ट इसमें होती है। अब नेक्स्ट आगे चलते हैं कि आपका Python 2 और Python 3, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, जो कि आप, आपको जानना ज़रूरी है। जो Python 2 है वो पहले आया है और उसके बाद आपका Python 3 आया है। तो Python 2 और Python 3 में बेसिकली ज़्यादा कुछ का डिफरेंस है नहीं, इसमें सिंटेक्स की डिफरेंस है कि जिससे क्या है, जैसे हम लोग प्रिंट करते हैं, प्रिंट का डिफरेंस आप यहाँ पर देख रहे हैं कि Python 2 में जो प्रिंट स्टेटमेंट जो होता था वो प्रिंट का मैं आगे बताऊंगा आप लोगों को, जो प्रिंट होता है वो समथिंग जो प्रिंट करने के लिए कोई भी स्ट्रिंग को हम लोग कंसोल के थ्रू प्रिंट कर, कर सकते थे। लेकिन उसके अलावा अगर Python 3 है तो उसमें हम लोग अगर फंक्शन है उसको भी हम लोग प्रिंट कर सकते हैं कि प्रिंट और साथ कुछ भी हम लोग जिस जो भी चीज़ें अगर हम लोग को अगर प्रिंट कराना है अभी के टाइम में तो डायरेक्टली उस चीज़ को हम लोग प्रिंट करा सकते हैं। तो ये हम लोग क्या है, ये कोट के अंदर में या फिर ब्रैकेट के अंदर में हम लोग डाल के प्रिंट करवा सकते हैं, जो कि कंसोल में। साथ में Python 2 जो है ये आपका जो फंक्शन है वो रॉ इनपुट ले सकता था, जो कि Python 2 में पॉसिबल था। जो इसके साथ साथ Python 3 में आपका आप इनपुट तो ले सकते हैं, साथ में फंक्शन को ऑटोमेटिकली इंटरप्रेट भी कर सकते हैं, मतलब आप इसको चेंज भी कर सकते हैं। तो इसमें जैसे कि आपका कोई टाइप की वैल्यू है, जैसे प्रिमिटिव फंक्शन हो गया, जैसे आपका इंट हो गया, एस टी आर फंक्शन हो गया, या फिर इस टाइप के आपके जितने भी फंक्शंस हैं जो कि हम लोग Python 3 में यूज़ कर सकते हैं। इसके बाद आपका Python 2 में इम्प्ली, इम्प्ली, इम्प्लिसिटली आप लोग कोई भी स्ट्रिंग को जो एन सी आई के अंदर हम लोग Python जो 3 है उसको इम्प्लिसिट वे में हम लोग उस चीज़ को यूज़ कर सकते हैं, जैसे कि यूनिकोड के थ्रू। तो इसके बाद आते हैं आपका जो पॉइंट है जो कि है Python 3 में कोई भी आपका जो एक्स रेंज है वो आपका उसके अंदर नहीं होती है, जो Python में आपका Python 2 में पहले से दिया हुआ रहता था, जो कि एक्स रेंज होता था। एक रेंज के अंदर कोई भी फंक्शन को दे के हम लोग दे के हम लोग उस, वेरिएबल को या फिर वेरिएंट को हम लोग यूज़ कर सकते थे। तो यहाँ पर Python 3 का जो वाइड रेंज है वो हो गया कि हम लोग ये इजीली और इजी हो गया Python 2 से, इसका सिंटेक्स थोड़ा सा और इजी हो गया जो कि पहले उतना नहीं होता था। तो यहाँ पर बेसिकली जो इसका स्मॉल मेड आप जो आप ये चीज़ देख रहे हैं, ये यहाँ पर आपका एक्सेप्शनल हैंडलिंग बहुत ज़्यादा अच्छा हो गया जो कि Python 3 में हो गया, जो कि आपका Python 2 में इतनी ज़्यादा अच्छी नहीं थी, जो कि यहाँ पर ये प्रोग्रामिंग टूल आपको मिल जाती है जहाँ पर Python 3 में पॉसिबल है। तो ये हो गई आपकी Python 2 वर्सेस Python 3। इसके बाद आते हैं Python की फीचर्स। यहाँ पर आप देख पा रहे हैं, यहाँ पर मैंने ऑलरेडी क्या-क्या इसकी फीचर्स है वो मैंने देके रखी है, जो आप यहाँ पर देख पा रहे हैं। तो लास्ट तक जरूर देखिएगा क्योंकि ये थोड़ी सी बड़ी होने वाली है और ये Python programming की ये पहली वीडियो है, सो इसीलिए इसे लास्ट तक जरूर देखिएगा। बहुत सारे कुछ इसमें मैं डालने वाला हूँ और आपको दिखाने भी वाला हूँ साथ में। तो पहला चीज़ है आपको यहाँ पर क्या होता है कि Python जो प्रोवाइड करती है वो बहुत सारे पॉपुलर वेरिएबल को ये हमें देती है, जो जिससे कि हम लोग प्रोग्रामिंग इसे कर सकते हैं। साथ में Python में क्या होता है, ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग और प्रोसीड्यूरल ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग जो होती है, ये सारे साथ में ये डायनेमिक मेमोरी एलोकेशन भी कर सकती है, जो कि आप यहाँ पर देख सकते हैं। जैसे कि हम लोग इसे इजीली हम लोग इसे सीख सकते हैं और यूज़ भी कर सकते हैं, क्योंकि इसका जो सिंटेक्स है बहुत ज़्यादा स्ट्रेट फॉरवर्ड है और साथ में ये बहुत सारे इंग्लिश लैंग्वेज में भी यूज़ होता है, तो इसीलिए इसे मैच करता है, तो हम लोग इसे इजीली इसे हम लोग यूज़ कर सकते हैं। लेकिन यहाँ पर कोई भी सेमीकोलन या फिर कर्ली ब्रैकेट या फिर इंडिकेशन, कोई कोड का जो ब्लॉक है, इस चीज़ों का भी मतलब यूज़ नहीं होता है यहाँ पर Python में, जो कि दूसरे प्रोग्रामिंग लैंग्वेज में यूज़ होती हैं। तो ये रिकमेंड आपका रिकमेंडेड प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है जो कि एक बिगनर के लिए, और अभी के टाइम में होल वर्ल्ड में अगर देखा जाए इस चीज़ का मैं वीडियो में आपको, आप ऑलरेडी एक चीज़ आप देखोगे कि मैंने उस चीज़ को कैसे आपको बताया, आपको दिखाऊंगा कि अभी क्यों Python इतना ज़्यादा पॉपुलर है, आप लोग को ये इतना हेल्प क्यों करेगा सीखने में। सेकंड आती है कि ये एक्सप्रेसिव लैंग्वेज है जो कि आपका परफॉर्म करता है आपका जो कॉम्प्लेक्स टास्क है, मतलब कि बहुत ज़्यादा वो डिफिकल्ट टास्क है, तो उस चीज़ को भी ये सिंपल वे में आप इसको प्रोग्राम को रन कर सकते हैं। जैसे कि आपका हेलो वर्ल्ड हो गया प्रोग्राम, जो कि आप सिंपली अगर आप टाइप करते हैं प्रिंट करके आपका ब्रैकेट के अंदर डबल कोट के अंदर अगर लिखते हैं तो बस इसी में आप जो ये देख रहे हैं यही आप अगर लिखेंगे तो आपका प्रिंट हो जाएगा। आपको बड़ा कुछ भी कोड लिखने की जरूरत नहीं है, आपको ज़्यादा सिंटेक्स की जरूरत नहीं है, बस इतना सा आप लिखेंगे तो आपका प्रोग्रामिंग आपका रन कर जाएगा। तो ये बहुत ज़्यादा ईजी है दूसरे प्रोग्रामिंग लैंग्वेज के थ्रू अगर देखा जाए तो। अगर आप इसको अगर अच्छा से सीखते हैं तो ये बहुत ज़्यादा काम देगा आपको। साथ में इसके बाद आगे चलते हैं कि यहाँ पर ये लाइन बाय लाइन ये क्या करता है, एग्जीक्यूट करता है, जहाँ पर कि जावा और सी क्या कर सकता है, मल्टीपल लाइंस को करता है।
एक साथ मल्टीपल लाइन को वो एग्जीक्यूट कर सकता है। इसके बाद आती है इंटरप्रेटेड लैंग्वेज कि ये Python क्या करता है, कोई भी लैंग्वेज को एट ए टाइम ये लाइन को एग्जीक्यूट कर सकता है और साथ में इसका जो एडवांटेज है वो लैंग्वेज को तो इंटरप्रेट करता है, साथ में ये डिबग भी बहुत इजीली कर देता है कि अगर कहीं पर अगर गलती है तो आपको ये बता देगा कि यहाँ पर आपका गलती है। साथ में ये पोर्टेबल भी है, मतलब ये छोटा भी बहुत ज़्यादा है कि आप इससे अब रन कर सकते हैं बहुत ईजीली, तो ये पोर्टेबल भी है। और साथ में इसका जो चौथा जो पॉइंट है वो है आपका क्रॉस प्लेटफॉर्म लैंग्वेज। ये क्रॉस प्लेटफॉर्म लैंग्वेज का मतलब होता है कि ये आप डिफरेंट प्लेटफॉर्म जो जितने भी हैं वो सारे प्लेटफॉर्म में आप इसको यूज़ कर सकते हैं। जैसे कि आपका विंडोज़ हो गया, लिनक्स हो गया, आपका यहाँ पर मेनसिच हो गया। इसके बाद आपका अगर आप इसको बोले कि Python बहुत ज़्यादा पोर्टेबल लैंग्वेज है कि आप किसी भी ओएस में आप इसको रन करा सकते हैं और इसे आप रन करा लिखने के बाद इसे एग्जीक्यूट भी करा सकते हैं। साथ में पांचवा जो पॉइंट है ये फ्री एंड ओपन सोर्स है। फ्री एंड ओपन सोर्स का मतलब होता है कि कोई भी Python की जो प्रोग्राम है वो Python की प्रोग्राम फ्रीली अवेलेबल है सबके लिए, आप इसे फ्रीली डाउनलोड कर सकते हैं। यहाँ पर देखिए आप यहाँ का जो मैंने वेबसाइट दिया इस वेबसाइट के थ्रू आप Python को आप डाउनलोड कर सकते हैं। साथ में मैं लिंक लिंक में आपको एक दे भी दूंगा लिंक आपका जो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में कि आप यहाँ से आप डाउनलोड भी कर सकते हैं वहाँ से जाके। तो ये बहुत ज़्यादा लार्ज है और कम्युनिटी आपका साथ में आपका जो जितने भी पूरे वर्ल्ड में अगर देखा जाए तो यहाँ पर डेडिकेटेडली यहाँ पर काम होता है और बहुत सारे मॉड्यूल्स पे या फिर फंक्शन अगर देखा जाए जहाँ पर कि Python कम्युनिटी है जो कि फ्रीली ये हम लोग को अवेलेबल कराती है कि हम लोग इससे काम कर सके और हम लोग इसे डाउनलोड करके इससे हम लोग कोई भी प्ले कर सकें या फिर इसे हम लोग इसके लिए हमें कोई भी पैसा हमें देने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। तो ये बहुत ज़्यादा एफिशिएंट भी है इसीलिए। अब आगे बढ़ते हैं, इसकी और क्या फीचर्स है। पहला तो इसके बाद है आपका ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड लैंग्वेज है ये, और ये ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड लैंग्वेज कॉन्सेप्ट इसमें आया है। साथ में इसका कॉन्सेप्ट है आपका क्लास की कॉन्सेप्ट है, ऑब्जेक्ट की कॉन्सेप्ट है यहाँ पर जो एग्जीक्यूट होता है। साथ में आपका जो ये आपका जो ये सपोर्ट करता है इनहेरिटेंस, ये सपोर्ट करता है, पॉलीमॉर्फिज्म सपोर्ट करता है, इनकैप्सुलेशन सपोर्ट करता है। साथ में आपका ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड और प्रोसीड्यूरल जो कि आपका प्रोग्रामर जो कोड को रीयूज करने के लिए हमें यूज हमें हेल्प करती है, जहाँ पर हमें कोड को बहुत कम हम लोग कोड लिखते हैं लेकिन हमारा काम बन जाता है। तो ये लेस कोडिंग हम लोग को करनी पड़ती है इस जगह में। साथ में सातवां पॉइंट जो है ये एक्सटेंसिबल है कि हम लोग ये कोई जैसे कि अगर जो सी और सी प्लस प्लस में जो भी हम लोग का यूज़ होता था उससे भी हम लोग कंपाइल करके कोड को हम लोग Python में हम लोग इस चीज़ को यूज़ कर सकते हैं, या फिर हम लोग का जो कोड है उसमें उसमें जो कोड है उस चीज़ को हम लोग इनहेरिट कर सकते हैं, या फिर यूज़ करके हम लोग उसके हेल्प से हम लोग खुद से फिर से हम लोग जनरेट कर सकते हैं कोई भी एप्लीकेशन को Python के थ्रू। इसके बाद आती है इसकी जो लार्ज स्टैंडर्ड लाइब्रेरी। इसका जो लाइब्रेरी फंक्शन है बहुत बड़ा है, जहाँ पर कि आपका मशीन लर्निंग वेब डेवलपमेंट या फिर वेब डेवलपर जहाँ पर या फिर स्क्रिप्टिंग, बहुत सारे आपका मशीन लर्निंग की, जैसे कि यहाँ पर टेंसर फ्लो, यहाँ पर पैंडास, नमपाई या फिर कर्व्स या फिर पाईटॉर्च, ये या फिर आपका ये सारे आपके क्या हो गई आपके मशीन लर्निंग की इतने सारे आपके यहाँ पर जो भी दिए हुए वाइड रेंज ऑफ आपके लाइब्रेरीज यहाँ पर दी हुई, जो कि इससे पहले ही लाइब्रेरी में आपका बहुत सारे कोडिंग पहले से की हुई जो कि आपको करने की ज़रूरत नहीं है, ऑलरेडी यहाँ से आप हेल्प ले सकते हैं। और साथ में यहाँ पर जो ऑलरेडी यहाँ पर दी हुई है स्टैंडर्ड लाइब्रेरी में, जहाँ पर कि डिजांगो, फ्लैस्क, फ्लास्क, उसके बाद पिरामिड्स, ये आपका पॉपुलर फ्रेमवर्क होगी, जहाँ पर पॉपुलर फ्रेमवर्क जो कि वेब डेवलपमेंट में यूज़ होती है, जैसे कि वेबसाइट बनाने में हम लोग को यूज़ होती है, ये सारी चीज़ों में ये सारे आपके स्टैंडर्ड लाइब्रेरीज है जो कि यूज़ कर सकते हैं हम लोग। इसके बाद आते हैं नौवां पॉइंट जो कि है जी यू आई आपका प्रोग्रामिंग सपोर्ट यहाँ पर हमें देती है। साथ में इसका जो ग्राफिकल यूज़र इंटरफेस है वो बहुत ज़्यादा इजी है, जहाँ पर पाई क्यूटी जो फाई है या फिर टिंकर है या फिर केवी है, ये सारे आपकी जी यू आई है जो कि एप्लीकेशन वेब एप्लीकेशन को डेवलप करने के लिए यूज़ होती है। इसके बाद है, आती है दस नंबर पॉइंट है आपकी इंटीग्रेटेड। इंटीग्रेटेड का मतलब होता है कि यहाँ पर कोई भी लैंग्वेज को ईजिली हम लोग इंटीग्रेट कर सकते हैं, जैसे कि आपका सी, सी प्लस प्लस, जावा, ये सारे कोड्स को हम लोग क्या कर सकते हैं, कोड्स को लाइन बाय लाइन हम लोग इस इसको इजीली डिबग कर सकते हैं इस जगह में Python के थ्रू। यहाँ पर एम्बेडेबल यहाँ पर जो लिखा हुआ है आपका ग्यारहवा पॉइंट, ये पॉइंट आपका क्या है कि Python की जो प्रोग्रामिंग की कोड है ये बहुत ज़्यादा इजी है, जो कि आप कोई भी कहीं पर भी इसे रन करवा सकते हैं या फिर एम्बेड कर सकते हैं कोई अदर लैंग्वेज के साथ भी, अगर दूसरे कोई अगर लैंग्वेज है उसके साथ भी आप इसको एम्बेड कर सकते हैं। तो ये इसकी खासियत है कि आप ये प्रोग्राम हमें देती है। साथ में इसका आते हैं डायनेमिक मेमोरी एलोकेशन, जो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इसके फीचर्स हैं। साथ में यहाँ पर जो Python की जो भी यहाँ पर फीचर्स आप देख रहे हैं कि यहाँ पर जैसे आप ये Python जो कि यहाँ पर आपका डायनेमिकली हम लोग इसका मेमोरी को यहाँ पर दे सकते हैं। जैसे कि यहाँ पर आप देख पा रहे हैं कि स्पेसिफाई करते हैं कि कोई भी डेटा टाइप जो कि वेरिएबल है अगर वो असाइन हो रहा है कोई भी वेरिएबल के थ्रू, और यहाँ पर ऑटोमेटिकली अलोकेट क्या करता है मेमोरी, जहाँ पर जो रन टाइम के थ्रू। तो यहाँ पर सपोज अगर हम लोग मान लेते हैं कि अगर असाइन करते हैं कि एक वैल्यू है जिसका 15 टू एक्स अगर यहाँ पर वैल्यू लिया गया है, तो यहाँ पर हम लोग को ज़रूरत नहीं पड़ती है कि write int x equal to fifteen, just हमें यहाँ पर ये चीज़ हमें लिखने की ज़रूरत नहीं पड़ती है इंट इंट एक्स करके। तो यहाँ पर हमें क्या करनी पड़ती है, जस्ट एलोकेट करने के लिए जस्ट हम लोग लिखते हैं राइट एक्स इक्वल टू 15। देखिए ये कितना इजी हो गया, यहाँ पर इंट एक्स इक्वल टू 15 हम लोग वहाँ पर लिखते थे, तो यहाँ पर जस्ट हम लोग लिख रहे हैं राइट एक्स इक्वल टू 15। बस यहाँ पर ये चीज़ है कि हम लोग डायनेमिकली इस चीज़ को एलोकेट कर सकते हैं। तो ये हो गई हमारी एक बहुत ज़्यादा ये, ये सारी हो गई आपकी Python की फीचर्स होगी। अब नेक्स्ट आते हैं यहाँ की Python की हिस्ट्री और उसकी वर्जन। Python का जो फाउंडर है ये लेड आपके 1980 में आपका जो Python है वो आपका आया है। साथ में इसके बाद जो इसकी इम्प्लीमेंटेशन है Python की वो स्टार्ट हुआ 1989 में, जो कि गुइडो वेन रोसम, जो कि ये इनकी आपकी सी सी डब्ल्यू आई जहाँ की आपके नीदरलैंड में है, वहाँ के वो हैं और वहाँ के ये डेवलपर जो कि आपके डेवलप किए हैं। जो गुइडो वेन रोसम है, ये इन फेब्रवरी 1991 में ये अपना पहला कोड पब्लिश करते हैं, जो कि लेबल्ड वर्जन जो कि 0.9.0 की है। ये आपकी पहली आपकी Python की है, जहाँ पर 1994 में आपकी Python 1.0 रिलीज होती है, जो कि यहाँ पर वहाँ पर आपके जो फीचर्स दिए जाते हैं, जैसे कि lambda, map, filters to reduce करने के लिए ये सारे फीचर्स उसमें दिए जाते हैं। इसके नेक्स्ट के बाद आता है आपका Python, Python 2.0, जहाँ पर आपके जितने भी न्यू फीचर्स हैं, जैसे कॉम्प्रिहेंसिव, जैसे गार्बेज कलेक्शन सिस्टम, जैसे कि जावा में गार्बेज कलेक्शन सिस्टम होते हैं, वैसे ही Python में भी होती है। तो यहाँ पर गार्बेज कलेक्शन सिस्टम भी यहाँ पर आती है, जो ऑटोमेटिक गार्बेज कलेक्शन सिस्टम यहाँ पर यूज़ होती है इस प्रोग्रामिंग लैंग्वेज में। इसके बाद आते हैं ऑन द दिसंबर थ्री टू थाउजेंड एट, 2008 में आया आपका 3.0, जो कि पाई थ्री के इसे बोलते हैं, पाई थ्री के भी बोलते हैं, जो कि रिलीज हुआ और ये डिज़ाइन किया गया और साथ में रेक्टिफाई किया गया कि फंडामेंटल फ्लो, जो लैंग्वेज का जो फ्लो होता है उस चीज़ को यहाँ पर लाया गया। इसके बाद एबीसी जो प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है, ये भी एक प्रोसीड्योर, जो प्रोसीड्योर प्री प्रोसीड्योर है आपका प्रोग्रामिंग Python लैंग्वेज में, जहाँ पर कि कैपेबल है आपका एक्सेप्शनल हैंडलिंग को यूज़ करने के लिए, उसे हैंडल करने के लिए। साथ में इसका जो इंटरफेसिंग है, इंटरफेसिंग जो भी है वो अम्बा ऑपरेटिंग सिस्टम में आप यहाँ पर काम कर सकते हैं। जैसे कि आपका प्रोग्रामिंग लैंग्वेज जो कि ये Python किससे इन्फ्लुएंस्ड है, जैसे एबीसी लैंग्वेज और मॉड्यूला 3 के ऊपर से ये इन्फ्लुएंस्ड है, यहाँ से ये Python को डेवलप किया गया इन दोनों लैंग्वेज से, तो ये इसके इन्फ्लुएंस्ड आपका है। इसके बाद आते हैं आपके यहाँ पर आप जो देख रहे हैं ये है आपके Python की लिस्ट और कब ये वर्जन आपके डेवलप हुई, तो ये सारे रिलीज की डेट है। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट, ये सारे चीज़ें पूछे जाते हैं कि कब आपकी Python 1 आया, या फिर इसके वर्जन का भी बहुत सारा महत्व है, जो कि दूसरे आपके जितने प्रोग्रामिंग लैंग्वेज में इतने ज़्यादा महत्व नहीं है इसके वर्जन की लिस्ट के ऊपर, लेकिन Python में इसका वर्जन का जो महत्व है वो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, जो कि जितने बार ये इसका वर्जन आया है उतने बार ही ये कुछ ना कुछ नए नए चीज़ों को लेके आया है और ऐसे नया नया चीज़ लेके आए हैं जो कि हमें बहुत ज़्यादा इजी करते हैं। जो कि अभी के टाइम में आप लेटेस्ट जो अभी हम लोग यूज़ करते हैं वो है Python 3.8, जो कब ये रिलीज़ हुई, जो कि ये फोर्टीन अक्टूबर 2019 में ये आई, जो कि Python 3.7 आपका आई है जून टू थाउजेंड, जून 27 2018 में ही आई। जैसे यहाँ पर Python 3.6 जो है वो आपके दिसंबर आपके 23 2016 में ये आई थी। तो ये आपकी सारी रिलीजिंग डेट है कि कब ये सारी चीज़ें आई है और Python की ये अपडेट्स है जो आप यहाँ पर देख पा रहे हैं इस जगह से, ये आप लिख भी सकते हैं, ये इम्पॉर्टेंट है बहुत। इसके बाद आते हैं Python के एप्लीकेशन जो यहाँ पर हम लोग यूज़ करते हैं। Python में ज़्यादातर हम लोग कौन-कौन से एप्लीकेशन हम लोग इस चीज़ से बना सकते हैं, या फिर ये एक बहुत ही फास्ट ग्रोइंग प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है और वर्ल्ड वाइड में अगर देखा जाए तो ये प्रोग्रामिंग लैंग्वेज बहुत ही पूरे वर्ल्ड में ये बहुत ही रैपिड तरीके से बहुत जल्दी मतलब ये डेवलप हो रही है। तो इस जगह में अगर हम लोग देखा जाए कि Python में एप्लीकेशन कौन-कौन सी यूज़ होती है जो कि हम लोग बना सकते हैं, जैसे कि वेब एप्लीकेशन हो गया, उसके बाद डेस्कटॉप जीयूआई एप्लीकेशन बना सकते हैं, कंसोल बेस्ड एप्लीकेशन बना सकते हैं, सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट कर सकते हैं, साइंटिफिक एंड न्यूमेरिक कर सकते हैं, बिजनेस एप्लीकेशन कर सकते हैं, ऑडियो वीडियो एप्लीकेशन कर सकते हैं, थ्री डी कैड एप्लीकेशन कर सकते हैं, जो भी थ्री डी जितने भी आपका थ्री डी प्रिंटिंग हो गया या, या फिर थ्री डी से रिलेटेड जितने भी काम है वो कर सकते हैं। एंटरप्राइज एप्लीकेशन कर सकते हैं जो कि आपकी बिजनेस से रिलेटेड होती है या फिर बड़े-बड़े कंपनियों में लगती है वो सारे एप्लीकेशन, वो सबको डेवलप कर सकते हैं। इसके बाद आती है image processing application. Image processing application artificial intelligence को भी यहाँ पर Python के थ्रू एम्बेड करके हम लोग बना सकते हैं। तो Python बहुत ज़्यादा डेवलप्ड एक एप्लीकेशन है, एक प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है जिसके थ्रू हम लोग ये सारे एप्लीकेशन को हम लोग डेवलप कर सकते हैं या फिर बना सकते हैं इसके थ्रू। तो इसकी जो रेंज है बहुत दूर तक है। तो इसके बाद आते हैं चलते हैं कि Python को इंस्टॉल कैसे करते हैं। तो पहला हम लोग विंडोज़ में का बात करेंगे, उसके बाद हम लोग लिनक्स की बात करेंगे। कि पहला तो है यहाँ पर कि आप जो देख रहे हैं कि इंस्टॉल करने का जो तरीका है वो कैसे इंस्टॉल कर सकते हैं। कि पहला तो आपको लेना पड़ेगा कि आपको यहाँ पर जाना पड़ेगा कि आपको ब्राउज़र के थ्रू आपको Python डॉट ओ आर जी ये आपकी हो गई आपकी साइट जहाँ पर आपको जाना है, और आपको यहाँ पर आपकी वर्जन जो है लेटेस्ट वर्जन वो आपको डाउनलोड करनी है। ये देखिए आपका यहाँ पर डाउनलोड का ऑप्शन है, इस जगह में आपको क्लिक करना है तो आपको यहाँ पर डाउनलोड हो जाएगी। तो ये हो गई आपकी जो आपके रिलीज है, जो भी नया आपका वर्जन है वो आप अपने मशीन के लिए आप डाउनलोड कीजिएगा। उसके बाद उस चीज़ को क्या करना है, इंस्टॉल करनी है। नेक्स्ट आते हैं कि आपको डबल क्लिक करनी है। जो भी आपका है, आपका सिस्टम अगर 32 बिट का है तो 32 लेना है, या फिर 64 बिट का है तो 64 आपको चूज करना है, जैसे भी चाहिए। तो उसके बाद आपको कौन सा सिलेक्ट करना है, इंस्टॉल नाउ में। इंस्टॉल नाउ में आप क्लिक करेंगे, देन आपको क्या करना है, नेक्स्ट करना है, एंटर प्रेस करना है। इसके बाद आपको कहाँ जाना है, इसके बाद जो आपका डायलॉग बॉक्स खुलेगा, जो भी आपका बॉक्स खुलेगा वो ऐसा दिखेगा। तो इस जगह में आपको इतने सारी चीज़ों को ना आपको क्लिक करना है, जैसे कि इसको टिक मार्क करेंगे, सब में टिक मार्क करेंगे, ये सारे में टिक मार्क करने के बाद आपको क्या करना है, नेक्स्ट में आपको क्लिक करना है। नेक्स्ट में क्लिक करेंगे, इसके बाद आपको कहाँ जाना है, आपको क्या खुलेगा, ये वाले एडवांस ऑप्शन। एडवांस ऑप्शन में आपको क्या आना है, आपको क्या क्या आपको इंस्टॉल करना है, जैसे कि आपका हो गया इंस्टेंट फॉर ऑल यूजर हो गया, इसके बाद एसोसिएट फाइल्स विद Python हो गया, ये इसको क्लिक करना है। इसके बाद क्रिएट शॉर्टकट्स आपका एप्लीकेशन ये करना है। इसके बाद प्री कंपाइल स्टैंडर्ड लाइब्रेरी ये करना है। ये सारे को आपको क्लिक करना है। जैसे आपको मैंने यहाँ पर दिखाया वैसे ही आपको आपको सिलेक्ट करना है। सिलेक्ट करने के बाद आपको इंस्टॉल करना है। ये आप इंस्टॉल करेंगे तो देन आपका क्या आएगा, इसके बाद आपका आपका ये इंस्टॉल होने लग जाएगा। अब ये इंस्टॉल कंप्लीट होने के लिए आपको थोड़ा सा वेट करना है जब तक कि इंस्टॉल नहीं होता है। अब ये इंस्टॉल होने के बाद आपको क्या करना है, आपको जाना है command prompt में, जहाँ के जहाँ पर आपका command prompt में आपकी रखी हुई है। इस जगह में आपको क्या लिखना है, बस आपको Python टाइप करना है। अगर आपको Python यहाँ पर टाइप करते हैं, देखिए यहाँ पर आपको ऐसे ही आपको एक आपको एरर आएगा जहाँ पर लिखा हुआ रहेगा Python is not recognise as a internal और external command and operable program with batch file. ये आपको बोलेगा ही आपका जो सिस्टम है और आपका command prompt में ये चीज़ बताएगा। तो इसके लिए इसका सॉल्यूशन क्या है नेक्स्ट मैं बताऊंगा ज़रूर। देखिए यहाँ पर उसके लिए क्या करना पड़ेगा, पहला तो आपको प्रॉपर्टीज़ में जाना है, आपको पहले अपना कंप्यूटर में जाना है। कंप्यूटर में जाने के बाद दिस पीसी जो होता है, दिस पीसी में आपको प्रॉपर्टीज़ राइट क्लिक करके प्रॉपर्टीज़ में जाना है। प्रॉपर्टीज़ के बाद में प्रॉपर्टीज़ अगर खोलेंगे तो आपको ऐसा सिस्टम प्रॉपर्टीज़ आपको दिखेगा, जहाँ पर आपको एडवांस में जाना है। एडवांस में जाने के बाद आपको एनवायरनमेंट वेरिएबल में जाना है। एनवायरनमेंट वेरिएबल में जाने के बाद आपको ओके करना है। ओके करने के बाद और एक आपको डायलॉग बॉक्स आएगा वहाँ पर, जहाँ पर ऐसा आएगा एनवायरनमेंट वेरिएबल। अब एनवायरनमेंट वेरिएबल में जहाँ पर आपका पाथ दिया हुआ है उस चीज़ को यहाँ पर देखिए, यहाँ पर लिखा हुआ है जैसे सी प्रोग्राम फाइल, जैसे इससे पहले जावा में मैंने बताया था वैसे ही यहाँ पर पाथ यहाँ पर दी हुई है। तो इसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, आपको न्यू करना पड़ेगा। न्यू करेंगे आप, न्यू करने के बाद आपको ओके करना है, जहाँ पर आपको लिखना है कॉम्स आपको विंडोज आपको सिस्टम थर्टी टू सी एम डी, ये चीज़ करना है। फिर ओके करना है आपको। फिर ओके करेंगे आप यहाँ पर। ओके करने के बाद जो चीज़ आपको यहाँ पर लिखना है, जैसे आपको न्यू करने के बाद आप जो लिखेंगे वो आपको क्या लिखना है, जैसे पाथ लिखेंगे। पाथ लिखने के बाद आप सी कोलन प्रोग्राम फाइल, ये आपका एटी सिक्स स्लैश Python, आपका जो ये Python जहाँ पर है, ये Python आपका जो इंस्टॉल हुआ है वो Python का पाथ वहाँ पर देना है। अब Python का पाथ देने के बाद आपको ओके करना है। ओके करेंगे, फिर इस जगह में ओके करेंगे। अब आपका रेडी हो गया आप आपका रन करने के लिए। ये तो हो गई आपका, इसमें हो गई कि कैसे आप इंस्टॉल कर सकते हैं विंडो में। अब आते हैं आपकी लिनक्स में। लिनक्स में आप कैसे कर सकते हैं, लिनक्स में कैसे इंस्टॉल करना है। पहला तो लिनक्स में आपको जाना पड़ेगा, जैसे कि आपका रिपोजिटरी है, एटीपी रिपोजिटरी है, जहाँ से आप, आप अपना command prompt खोलेंगे। आपका जो आपका लिनक्स है, लिनक्स में command prompt खोलने के बाद आपको क्या लिखना है, इन यहाँ पर अपडेट, जैसे यहाँ पर आपको ये चीज़ आपको टाइप करनी पड़ेगी, apt minus of get update, ये चीज़ आपको लिखनी होगी। उसके बाद एंटर करेंगे। नेक्स्ट आपको क्या करना है, install Python. Python को इंस्टॉल करने के लिए क्या करना पड़ेगा, apt get install Python 3.6 या फिर जो भी वर्जन है उस वर्जन को यहाँ पर लिखना होगा जो आप इंस्टॉल करना चाहते हैं। ये करेंगे, उसके बाद एंटर करेंगे। एंटर करने के बाद आपको आएगा वेरीफाई Python. वेरीफाई Python में आपको क्या करना है, कैसे लिखना है, जैसे डॉलर में ये लिखा हुआ है तो आपको Python यहाँ पर बस लिखना है और इंटर प्रेस करना है। देखिए आपको वहाँ पर आपका जो वर्जन है आपको दिखेगा कि जो भी आपका इंस्टॉल हुआ है लिनक्स में, ठीक है। अब ये हो गया आपका इंस्टॉल हो गया यहाँ पर आपका लिनक्स में। अब नेक्स्ट क्या करना है, आपका Python 3 अगर आपको इंस्टॉल करना है तो आप वहाँ पर क्या लिखेंगे, जैसे आप देखिए यहाँ पर var W W slash H T M L उसके बाद स्लैश Python जो लिखा हुआ है, आप यहाँ पर आप टाइप करेंगे कि Python थ्री यहाँ पर एंटर करेंगे तो आपका यहाँ पर जो आपका वर्जन है Python की वो आपको यहाँ पर दिखेगा कि आपको कैसे आप Python को इंस्टॉल कर सकते हैं। यहाँ पर आपका Python इंस्टॉल हो चुकी है लिनक्स में। तो ये हो गई आपकी। तो यहाँ पर तो हो गई आपको मैंने बताया कि कैसे ये चीज़ आप कर सकते हो। अभी आपको मैं आपको प्रैक्टिकली एक प्रोग्राम रन करके दिखाऊंगा। जैसे कि मेरा देखिए मैंने करके रखा है, आपको ये चीज़ प्रैक्टिकली करके इसलिए दिखा रहा हूँ कि आपको पता चले सारी चीज़ें। जैसे मैंने डी फोल्डर में मैंने इंस्टॉल किया था, जैसे यहाँ पर देखिए Python प्रोग्राम यहाँ पर लिखी हुई है। अब Python प्रोग्राम जो लिखी हुई है इसके अंदर देखिए आप कोई भी, जैसे यहाँ पर लिखा हुआ है, आपको कोई एक टेक्स्ट फाइल लेना है, टेक्स्ट फाइल के अंदर आपको प्रोग्राम को लिखना है। जैसे मैंने यहाँ पर ये जो चीज़ें टेस्ट डॉट पाई लिखा हुआ है, ये आपकी कोड लिखी हुई है इसके अंदर। अगर इसको देखना चाहिए तो हम इसको किसके थ्रू देख सकते हैं, नोटपैड के थ्रू देख सकते हैं। तो ये सारी चीज़ अगर इसको अगर ओपन करते हैं तो हम लोग इस चीज़ को पढ़ सकते हैं कि इसके अंदर हम लोग क्या कोड लिखे हैं। और इसको हम लोग देखिए, जैसे हम लोग प्रिंट टेस्ट प्रोग्राम हम लोग किए हैं, तो ये चीज़ करने के बाद आपको क्या करना है, फाइल में जाना है, सेव एज करना है। सेव एज करने के बाद उस जगह में आपको क्या देना है, जैसे आपको यहाँ पर मैंने दिया हुआ है टेस्ट डॉट पाई आपको देना है, पाई का मतलब होता है Python, और यहाँ पर आपको ऑल फाइल कर देना है। उसके बाद आपको सेव कर देना है। तो मेरा ऑलरेडी सेव किया हुआ है तो ये आपने सेव कर दिया। इसके बाद आपका ये तो हो गई आपका आपका जो प्रोग्राम फाइल आपका Python के फोल्डर के अंदर आपको देना है, जब सेव करने के बाद आपको यहाँ रखना है। अब इसके बाद चलते हैं command prompt में, जो कि मैंने खोल के रखी है। अब यहाँ देखिए ये है आपकी Python की कमांड, जहाँ पर आपको पहले Python को फोल्डर को आपको देखना पड़ेगा। देखिए मेरे डी ड्राइव में यहाँ पर Python का यह प्रोग्राम दी हुई है। देखिए यहाँ पर मैंने क्या किया है, जैसे यहाँ पर Python प्रोग्राम दिया हुआ है, तो मुझे पहला जो अब मैंने प्रोग्राम वहाँ पर बनाई थी टेस्ट डॉट पाई, तो उसको रन करके देखते हैं। तो वहाँ पर अगर अगर पहला जो प्रोग्राम को रन करके देखेंगे तो लिखना है यहाँ पर T E S T test, test space py, नहीं पहले यहाँ पर आपको देना है Python, P Y T H O N, Python test, test dot py. Py का पाई का मतलब होता है Python, ये एक्सटेंशन है। इसके बाद क्या करना है आपको, इंटर। देखिए आपका जो मतलब प्रोग्राम था देखिए सक्सेसफुली एग्जीक्यूट हो रही है। तो अगर आपको कोई भी चीज़ इंस्टॉल भी अगर करनी है तो उसके लिए आपको पिप यूज़ करना है, पिप इंस्टॉल करके। और अगर कोई भी दूसरा प्रोग्राम जैसे आपको रन करना है, जैसे मैंने यहाँ पर और एक प्रोग्राम यहाँ पर मैंने यूज़ किया है, जो कि ऑलरेडी यहाँ पर मैंने बना के रखी है आप लोग को दिखाने के लिए। जैसे और एक है आपका टेस्ट डॉट वन। तो यहाँ पर देखिए एक चीज़ है कि अगर इस चीज़ को अगर देखेंगे तो यहाँ पर मैंने किया था कि कोई दो वेरिएबल लिया था जहाँ पर मैंने प्रिंट आईडी में आपको असाइन किया था कि आपको कितना आएगा उसमें। तो इस चीज़ को अगर हम लोग अगर देखना चाहते हैं तो कैसे हम लोग देखेंगे, तो यहाँ पर a equal to fifty लिए थे और b equal to a लिए थे। अब print ID equal to A और print ID equal to B, जो कि रिसाइन कर रहे हैं वेरिएबल को जहाँ पर a equal to five hundred। तो यहाँ पर हमें क्या दिखाएगा print ID equal to A में। चलिए हम लोग देखते हैं। तो ये तो हमारा सेव किया हुआ है। तो अभी हम लोग command prompt में फिर से चलते हैं। command prompt में हम लोग क्या करेंगे, फिर से हम लोग क्या लिखेंगे, जैसे मेरा यहाँ पर ऑलरेडी किया हुआ है, जैसे देखिए Python टेस्ट डॉट वन जो उसका नाम है फाइल का, उसके बाद डॉट पाई। इसके बाद आपको क्या करना है, एंटर प्रेस कर देना है। एंटर प्रेस करेंगे, देखिए one six one three six seven six one one two. तो ये वेरिएबल क्या हुआ, ये आपकी एलोकेशन है, जो आपकी ये आपकी एलोकेशन को दिखा रही है कि डायनेमिक वेरिएबल को जो आपकी एलोकेशन मेमोरी एलोकेशन हुई है, वो मेमोरी एलोकेशन को आपको दिखा रही है कहाँ पर आपकी 50 और कहाँ पर आपकी जो 500 की जो आपकी डेटा थी वो कहाँ पर एलोकेट हुई। तो ये हो गई आपकी आपका जो प्रोग्रामिंग है कि कैसे आप प्रोग्राम कर सकते हैं Python में। तो मैंने ये सारी चीज़ें आपको दिखाया। तो नेक्स्ट आप यहाँ पर आपको एक Python क्यों इतना पॉपुलर है, आपको साथ में और एक वीडियो यहाँ पर ज़रूर मैं दिखाना चाहूँगा कि ये लास्ट तक इसीलिए ज़रूर देखिएगा क्योंकि ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। आशा करता हूँ ये सारी चीज़ें आपको समझ में आई है। Thank you all of you. मिलते हैं फिर आ, ये वीडियो ख़त्म होने के बाद आ, फिर आ, इस चीज़ को आप समझ पाएंगे कि ये Python इतना वर्ल्ड वाइड इतना क्यों पॉपुलर है और क्यों इतना ज़्यादा इसे हम लोग यूज़ करते हैं। तो ये हो गई Python।